हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आज के इस lecture में स्वागत है। जैसा कि दोस्तों हम पिछले lecture में पढ़ चुके थे कि जो है कि tissue दो प्रकार के होते हैं, एक सिंपल परमानेंट tissue होते हैं, कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissue होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमें समझना है मुख्य रूप से आज कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissue के बारे में। तो जैसा कि आप पिछले lecture में देखा कि सिंपल परमानेंट tissue होते हैं, उनमें क्या होता है, इनमें मुख्य रूप से जो tissue है वो सेम टाइप ऑफ cell से बना हुआ होता है, सेम टाइप ऑफ सेल्स। इसका क्या मतलब है, जैसे कि हम जानते हैं tissue किससे बने होते हैं, cell से बने होते हैं। लेकिन यदि एक tissue में एक ही प्रकार की cell हो तो उसे सिंपल परमानेंट tissue बोलेंगे। जैसा कि हमने देखा था पिछले वाले lecture में, जैसे कि स्क्लेरेन्काइमा है, parenchyma है, ये सब जो है कि सिंपल परमानेंट tissue थे। लेकिन इसमें आज हमको पढ़ना है कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissue. तो इसमें क्या हुआ, कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissue में, कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissue में आप देखोगे इसमें डिफरेंट टाइप ऑफ cell मिलेंगी एक ही cell में, एक ही, एक ही tissue में डिफरेंट टाइप्स ऑफ cell आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें हमें सबसे पहले इसमें दो पढ़ने हैं हमको कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissue में, वो भी प्लांट के लिए। प्लांट में है जैसे कि आपको फूड ट्रांसफ़र करना है, या फिर जैसा कि हम जानते हैं फूड कहाँ में, फूड लीव्स में बनता है, फूड आपका लीव्स में प्रिपेयर होता है, और आपका जो वाटर होता है, वाटर आपका रूट्स से लिया जाता है। तो इन दोनों को ट्रांसफ़र करने के लिए, यानी फूड्स को लीव्स से अदर पार्ट में भेजने के लिए और वाटर को रूट्स से लीव्स के पास लाने के लिए दो डिफरेंट tissue की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें जो फूड को ले जाता है उसको हम बोलते हैं Phloem, Phloem tissue. इसमें हम दो इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखेंगे। और वाटर के लिए जो tissue है उसका नाम है xylemtisue. ये दोनों किस प्रकार के हैं, ये दोनों tissue हैं कॉम्प्लेक्स। जब ये कॉम्प्लेक्स tissue हैं तो इसका क्या मतलब हुआ कि इनमें डिफरेंट टाइप की cell पाई जाएंगी। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सी cell इन कॉम्प्लेक्स, इन दोनों tissue में पाई जाती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे xylemtisue. तो यहाँ पे xylemtisue देखोगे आप, डायग्राम में भी देख सकते हो, नीचे डायग्राम आपको दिख रहा होगा। इसमें xylemtisue में चार डिफरेंट प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं। इसमें जो सबसे पहली है tracheids, नंबर दो vessels, नंबर तीन xylem fibre, और नंबर फोर पर आ जाता है इसमें xylem parenchyma.
ये चारों देख, देख सकते हो आप, चारों ही डिफरेंट डिफरेंट हो गई कि नहीं। इससे ये tissue कौन सा बन गया आपका, xylemtissue. और इसका फंक्शन क्या होगा, फंक्शन जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया, ऊपर भी लिखा हुआ है, ये ट्रांसपोर्ट करेगा, यानी एक जगह से दूसरी जगह ले जाएगा। क्या लेकर जाएगा, ट्रांसपोर्ट मिनरल्स, या तो मिनरल्स और वाटर, पानी को या किसी भी प्रकार के मिनरल्स हैं जो रूट्स में मिलेंगे प्लांट को, उनको ये रूट्स से लीव्स की तरफ ले जाएगा या स्टेम की तरफ ले जाएगा। इसके अलावा ये इसका फंक्शन हो गया। दूसरा फंक्शन क्या है, इसमें से जो मेन इसका एक आप देख सकते हो xylem, xylem parenchyma है। xylem parenchyma इसका भी एक अलग फंक्शन होता है, आप इन फंक्शंस को ध्यान रखिएगा। इसका थोड़ा फंक्शन रहता है ये स्टोर फूड, ये जो है कि फूड को स्टोर भी कर लेता है। इसके अलावा हम बताएँ यदि इसकी स्ट्रक्चर की बारे में देखें, जैसा कि आप उसमें देख सकते हो डायग्राम में देख रहे होगे, इन दोनों की vessels और ट्रैकिड की जो स्ट्रक्चर है ये आप देख सकते हो, इनकी जो स्ट्रक्चर है वो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर यानी आप देख सकते हो ट्यूब टाइप जैसे हैं, जैसे कि शर्मा नहीं होता, जैसे कि स्याही का शर्मा होता है, वो ट्यूब टाइप होती है, क्योंकि इनमें वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होना है तो इनको ज़रूरी है ये पाइप की तरह इनकी स्ट्रक्चर हो। इसके अलावा और ये कैसी इनकी जो कि वॉल्स होती हैं, जैसे कोई भी cell होती है उसकी वॉल होती है, cell वॉल है जैसे कि, तो इसकी ये कैसी वॉल्स होती है, थिक cell वॉल होती है इनकी, थिक cell वॉल। इसके अलावा अब आपको एक क्वेश्चन ये भी रखना कि ये जो सेल्स हैं वो ये डेड सेल्स हैं या लिविंग सेल्स हैं, तो आप देखोगे कि ये दोनों जो सेल्स होती हैं ये डेड, जब ये डेड कब होंगी, जब ये मैच्योर हो जाएंगी। मैच्योर होने का क्या मतलब है, जैसे कि प्लांट जब बड़ा होता जाएगा, जितना ज़्यादा प्लांट, प्लांट बड़ा हो जाएगा तो कुछ समय बाद ये डेड हो जाएंगी। जब डेड तभी होंगी जब ये मैच्योर होगा। अच्छा, आप लोग इन सेल्स को कहाँ, इन इनको आप कहाँ देख सकते हो, जैसा कि आप स्टेम है किसी भी प्लांट का या कोई भी डाली, उसको आप काट लिए तो उसमें बीच में जो होते हैं tissue होते हैं, वही आपके tissue xylem और Phloem tissue होते हैं। तो ये आपका यहाँ पे xylemtissue के बारे में हो गया, यही इंपॉर्टेंट होता है मोस्टली जो एग्जाम पूछा जाता है ये चार के बारे में पूछा जाता है कि xylemtissue कौन-कौन से होते हैं। जो अब हमें जो दूसरा tissue पढ़ना है वो आपका Phloem tissue, ये भी आपका कॉम्प्लेक्स परमानेंट tissue है। ये कॉम्प्लेक्स है तो इसके भी पार्ट होंगे। इसमें जो सेल्स हैं उन cell के आप नाम ध्यान लीजिए, sieve cells, नंबर दो sieve tubes, नंबर तीन companion सेल्स, नंबर फोर है आपका Phloem parenchyma, नंबर फाइव पे आपका Phloem fibre, Phloem fibre. यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये parenchyma और फाइबर नाम कॉमन है, आपको याद करने में आसानी होगी। फाइबर इसमें भी आ रहा है, यहाँ Phloem fibre है, यहाँ xylem fibre है, यहाँ Phloem parenchyma है, यहाँ xylem parenchyma है, ठीक है। तो इनके देखो आप इमेज में नीचे देख सकते हो, इन सब की स्ट्रक्चर भी ऐसे ही है, लेकिन इसका जो मेन फंक्शन है, आप इस फंक्शन को ध्यान रखिएगा। तो इसका जो फंक्शन है ये फूड को ट्रांसफर करता है, मैं पहले ही बता चुका हूँ। फूड फ्रॉम कहाँ से, लीव्स, पत्तियों से ये फूड को लीव्स टू अदर पार्ट, ये फूड को पत्तियों से अदर पार्ट की तरफ ले जाता है, ये इसका मेन काम है। अच्छा, आपको इसमें जो और इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको ये ध्यान रखनी है, ये Phloem fibre है, यही आपका डेड होता है, डेड cell है ये, यानी कि ये ख़त्म हो जाती है। बाद बाकी आप इन चारों को ले सकते हो, ये चारों की चारों आपकी कैसी cell हैं, ये आपकी लिविंग cell हो गई, ये आपकी लिविंग cell हो गई। तो इस टॉपिक में दोस्तों यही था, इसमें आपको xylem पढ़ना था और Phloem पढ़ना था, दोनों के tissue के बारे में पढ़ना था, यही जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है इस टॉपिक में। तो धन्यवाद दोस्तों, यदि आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका हम आपको जवाब दे देंगे। धन्यवाद।